हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि वीवो के फ़ोन में गूगल अकाउंट यानी कि प्ले स्टोर आईडी, जिसे लोग जीमेल आईडी भी कहते हैं, वो कैसे बनाते हैं, क्या तरीका है, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में नेट ऑन कर लेना है। आपके फ़ोन में नेट ऑन है कि नहीं देख लीजिए। मेरे फ़ोन में नेट चालू है तो नेट चालू कर लीजिए। फिर आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऐसा पेज आएगा, आपको मिलेगा यहाँ पे साइन इन या सिंगिंग इन, आपको इस पर टच करना है। आप ऐसे पेज पे पहुँचोगे। आपको यहाँ पे मिल जाएगा ईमेल और फ़ोन, तो आपको ईमेल और फ़ोन पे टच करना है। आपके पास ऐसा पेज आएगा, आपको मिलेगा क्रिएट अकाउंट, इस पे आइए, फॉर my self वाले ऑप्शन पे जाइए, आपको इस पर टच करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, तो आपको फर्स्ट नेम पे आना है। फर्स्ट नेम पे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, आधा ऊपर आधा नीचे। मैं यहाँ पे डालता हूँ राहुल, नीचे डालता हूँ कुमार। नेक्स्ट पे टच करते हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा मंथ, डे और ईयर सेलेक्ट करने के लिए, तो आपकी बर्थ डेट क्या है सिलेक्ट करिए। तो मैं कर लेता हूँ यहाँ पे तेईस जून दो हज़ार उन्नीस सौ तिरानवे। जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, मेल या फीमेल। नेक्स्ट पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए, एक जीमेल आईडी क्रिएट करिए। तो यहाँ पे आपको एक जीमेल आईडी क्रिएट करना है। तो इसके लिए सबसे पहले अपना नाम डालिए, राहुल कुमार, जो भी आपका नाम है। तो मेरा नाम है राहुल कुमार। स्पेस मत दीजिएगा बीच में कहीं पर भी, तो इसमें स्पेस है, मैं हटा देता हूँ इसको। फिर आप लिखिए यहाँ पे डॉट, फिर आप लिखिए यहाँ पे double six five zero nine, ये लिखिए सेम टू सेम नाम, अपना नाम लिखिएगा राहुल कुमार। नेक्स्ट पे टच करें। अगर आपके पास ऐसा पेज आता है, इसका मतलब ये आईडी किसी ने ले रखी है, तो आपको थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ेगा इसे। नेक्स्ट पे टच करना है और ये हो गया। अब आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। मैं पासवर्ड बनाता हूँ, यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है मैंने। नेक्स्ट पे टच करता हूँ मैं, ऐसा पेज आएगा, नीचे की तरफ आना है, आपको मिलेगा स्किप, इस पर टच करें, ऐसा पेज आएगा। नेक्स्ट पे फिर से जाइए, ऐसा पेज आएगा, यहाँ पे आपको मिलेगा एग्री, इस पे आइए, थोड़ा सा वेट करिए और आपके प्ले स्टोर की आईडी बन जाएगी। तो शायद आप समझ गए होंगे। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो अपने किसी भी वीवो के फ़ोन में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।